दोस्तों, मिलेगी मंजिल नव वर्ष में आप जीतने की चाह रखना। ग्रहों का सहयोग तो मिल रहा है, लेकिन आप भी अपने प्रयासों में कोई कमी ना रखना। नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर राजेश कालिया हार्दिक स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel Akshitastro master में। मेरे Dhanu राशि वाले दोस्तों, कैसे हो? दोस्तों, राहु केतु और शनि का खेला खत्म होने वाला लगभग खत्म हो चुका है। यह खेला बहुत खतरनाक है। इस खेले ने आपको बहुत नाच नचा लिया, अब बस बहुत हो चुका और नहीं, नया खेला शुरू होने वाला है। नया खेला आपको प्रसन्न कर देगा, खुशियों का प्रवेश होगा, गेम चेंजर का कार्य करेगा। वह खेला है पराक्रम बापर, शनि की सीधी चाल और राशि स्वामी गुरु की मजबूत स्थिति। इस खेले में आप गुरु और शनि की नाराजगी के नहीं बल्कि प्रसन्नता के पात्र बनेंगे। अब ना रहेगा बांस और ना बजेगी बांसुरी, अर्थात ना रहेगा गुरु चंडाल योग और ना ही रहेगी शनि की वक्र चाल। इन दोनों ने परेशान करने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। शनि की वक्री चाल के साथ साथ शनि की वक्र दृष्टियों ने भी खेल खेलने में कोई कमी नहीं की है। अब वक्र दृष्टियों से भी बहुत बड़ी राहत मिलेगी। वीडियो में विस्तार से चर्चा करेंगे। वीडियो बहुत महत्वपूर्ण रहने वाली है, इसलिए वीडियो के अंत तक बने रहें। दोस्तों, पहले साढ़े साती ने साढ़े सात वर्ष आपके साथ बहुत खेल खेला है। इस खेल ने जीवन का ऐसा कोई कोना नहीं छोड़ा है जहां पर सुख चैन प्रभावित ना किया हो। हर तरफ से निराशा और संकट के घनघोर बादल छाए प्रतीत हो रहे थे। अभी साढ़े साती के खेल से राहत मिली ही थी कि शनि ने वक्री अवस्था के कारणवश सो रही साढ़े साती को एक बार फिर से जगाने का कार्य किया है। साढ़े साती जैसा महसूस हो रहा है, वही पुरानी चिंता और परेशानी का आलम बना हुआ है। ऊपर से गुरु चंडाल योग के खेले ने बहुत प्रभावित किया है। गुरु चंडाल योग का खेला तो खत्म हो गया है। जल्द ही शनि की वक्री चाल के साथ वक्री दृष्टियों का भी खेला खत्म हो जाएगा। हर तरफ से दिखाई दे रहे निराशा और संकट के घनघोर बादल शनि शनि से साफ हो जाएंगे। इसलिए भूल जाएं व्यतीत समय किसी बुरे स्वप्न के समान। लकीरें पीटने से कोई फायदा नहीं। एक नई शुरुआत करें, सफलता और उन्नति का मार्ग आपकी प्रतीक्षा कर रहा है। जीवन असीमित संभावनाओं से भरा है। हर सुबह एक नई शुरुआत लेकर आती है। राहु केतु और vakri shani का खेला खत्म होने से राशि स्वामी गुरुदेव अत्यधिक मजबूत स्थिति में आ जाएंगे। राशि स्वामी गुरुदेव आपकी राशि के पंचम भाव पर संचार कर रहे हैं। इस भाव पर गुरु के बेहतरीन परिणाम देखने को मिलते हैं। 30 अक्टूबर से पहले पिछले पंचम भाव पर गुरु का शुभ गोचर राहु ने मिट्टी में मिला दिया था, इसलिए आपको वह शुभ फल देखने को नहीं मिले जो कि मिलने चाहिए थे। अब गुरु का शेष बचा हुआ पंचम भाव पर संचार महत्वपूर्ण लाभप्रद और भाग्यवर्धक साबित होगा। पंचम भाव पर गुरु की स्थिति एक मई 2024 तक बनी रहेगी। ऊपर से चार नवंबर को शनि की उल्टी चाल से सीधा होना भी काफी सकारात्मक रहेगा। इसलिए जब मिलेगा कर्म फलदाता शनि और गुरुदेव का साथ, तब नहीं रहेगी डर, चिंता और गम की कोई बात। इसलिए गुरु और शनि के नाम पर एक लाइक तो बनता है। आपकी राशि और राशि स्वामी गुरु राहु और शनि की वक्र दृष्टि के खेले से मुक्त हो जाएँगे। सबसे पहले स्वास्थ्य पर सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। आप शारीरिक रूप से स्वास्थ्य के साथ साथ मानसिक रूप से भी स्वस्थ, मजबूत और प्रसन्नता की अनुभूति करेंगे। खोया हुआ आत्मविश्वास और मान सम्मान पुनः प्राप्त होगा। बुद्धिबल और ज्ञान में अद्भुत वृद्धि होगी। मानसिक रूप से मजबूत बनेंगे। पेट से संबंधित कोई चिंता परेशानी है तो उससे भी राहत मिलेगी। पाचन तंत्र मजबूत होगा। पंचम भाव अत्यधिक शुभ और महत्वपूर्ण भाव है। इस भाव को लक्ष्मी स्थान के नाम से भी जाना जाता है। गुरु चंडाल योग के कारणवश आप लक्ष्मी माँ के साथ साथ सरस्वती माँ की भी नाराजगी के पात्र बने हुए थे। बुद्धि का व्यर्थ के कार्यों में अधिक व्यय कर रहे थे। पंचम भाव से विद्या, बुद्धि, संतान, प्रेम संबंधों और निवेश कार्यों का विचार किया जाता है। लंबे समय से बुद्धि स्थान पर राहु का खेला आपकी बुद्धि को भ्रमित करने का कार्य कर रहा था। बुद्धि पर राहु हावी हो रखा था। अब बुद्धि का व्यर्थ के कार्यों में अधिक व्यय नहीं करेंगे। बुद्धि का सदुपयोग करेंगे, सद्गुणों में वृद्धि होगी। राहु के खेलने से विद्यार्थी भी बहुत प्रभावित हो चुके थे। विद्यार्थियों के मन में शिक्षा के प्रति अरुचि जैसे भाव पैदा हो रहे थे। शरारतों की ओर झुकाव अधिक देखने को मिल रहा था। अब विद्यार्थियों की बुद्धि में चमत्कारी बदलाव देखने को मिलेगा। शिक्षा के प्रति बने अरुचि जैसे भाव दूर होंगे। शिक्षा के प्रति रुचि और एकाग्रता बढ़ेगी। बुद्धि बल में वृद्धि से विद्यार्थी शिक्षा, अनुसंधान क्षेत्र और प्रतियोगी परीक्षाओं में बहुत अच्छा कार्य करेंगे। पंचम भाव पर राहु के खेले ने प्रेमियों को भी बहुत नाच नचाया है। अब प्रेमी राहत महसूस करेंगे। प्रेम संबंधों में स्थिरता आएगी। राहु ने प्रेमियों में परस्पर संदेहास्पद स्थितियां पैदा कर मतभेद पैदा किए हैं। राहु का प्रेम प्यार भाव पर संचार एक से अधिक प्रेम संबंध स्थापित करता है। अब उस स्थिति से राहत मिलेगी। प्रेमी अपने प्रेमी जन के प्रति ईमानदार और निष्ठावान दिखाई देंगे। सिंगल दोस्त नए प्रेम प्रसंगों की शुरुआत करने का विचार बना रहे हैं तो चार नवंबर के बाद का समय प्रेम की अभिव्यक्ति के लिए उत्तम रहेगा। गुरु चंडाल योग के खेलने से संतान क्षेत्र से संबंधित भी काफी नकारात्मक ऊर्जा पैदा हो रही थी। अब पिछले समय से पेश आ रही चिंता और परेशानियों से छुटकारा मिलेगा। गुरु की प्रसन्नता संतान सुख में वृद्धि करेगी। संतान भी सफलता और उन्नति के मार्ग पर अग्रसर होगी। संतान से संबंधित अधूरे पड़े कार्य पूर्ण होंगे। संतान के संबंध में कोई महत्वपूर्ण निर्णय लेने जा रहे हैं तो एक मई 2024 तक का समय पूर्ण रूप से आपको सहयोग कर रहा है। इस अवधि में संतान क्षेत्र से कोई सुखद समाचार प्राप्त हो सकता है। संतान के इच्छुक नवदंपतियों के लिए भी यह स्थिति किसी वरदान से कम नहीं है। संतान बापर गुरु की मजबूत स्थिति से आज्ञाकारी, बुद्धिमान, विद्वान और भाग्यवर्धक संतान का जन्म होगा। गुरु की दृष्टियों के भी बेहतर परिणाम मिलने शुरू हो जाएंगे। भाग्य के सुख एवं सहयोग में महसूस हो रही कमी दूर होगी। भाग्य की प्रबल शक्ति प्राप्त होगी। भाग्य बल, बुद्धि बल और बाहुबल तीनों बलों का सहयोग मिलेगा। आर्थिक ग्राफ बेहतर प्रदर्शन करेगा। लाभ पर गुरु की दृष्टि आर्थिक उन्नति, लाभ और सफलता को बल प्रदान करेगी। आपको आर्थिक रूप से संपन्न बनाएगी। उधर शनि की सीधी चाल आपके हौसलों को बुलंद करने का कार्य करेगी। यश और पराक्रम में वृद्धि होगी। शनि के सहयोग से साहसपूर्ण और जोखिमपूर्ण कार्यों को सरलता से अंजाम देंगे। आपका अपने प्रति विश्वास, बुलंद इरादे और उच्च मनोबल नववर्ष 2024 में भी बहुत उपयोगी साबित होगा। जीवन में आगे बढ़ने और जोखिम लेने के उद्देश्य से शनि का सहयोग आपके साथ बना रहेगा। गुरु और शनि के सहयोग से आपकी मेहनत, बौद्धिक योग्यता, ज्ञान और प्रयासों से धन पीछे पीछे भागा चला आएगा। भूमि, भवन और वाहन संबंधित सुखों में वृद्धि होगी। जाते जाते कमेंट बॉक्स में राशि स्वामी गुरुदेव की जय जयकार करते जाएं। आपको यह वीडियो कैसी लगी कृपया लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।